Welcome students, आज हम देखने वाले हैं वर्कशीट नंबर 23 जो कि है 26 ऑफ August की क्लास टेंथ की वर्कशीट। इसके अंदर हम पहले देखेंगे Science, फिर देखेंगे मैथ्स और फिर देखेंगे हिंदी। वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले हम एक चीज़ बताना चाहते हैं कि प्लीज़ एक्सप्लेनेशन जो है, जो भी हम दे रहे हैं उसको ध्यान से सुनें और समझने की कोशिश करें और अपना आंसर खुद लिखें। और यहाँ पे जो भी हम आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक सैंपल आंसर है, ताकि आप लोग अपना आंसर जो है क्रॉस चेक कर सकें और मॉडिफाई कर सकें। आइए चलते हैं वर्कशीट की तरफ। आज का जो हमारा Science का टॉपिक है वो लाइफ प्रोसेस पे कंटिन्यू हो रहा है और इसके अंदर हम देखने वाले हैं ह्यूमन बीइंग का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर आप लेफ्ट में देख पा रहे होंगे एक पूरे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की जो इमेज है वो दे रखी है। माउथ से स्टार्ट होके ईसोफेगस, फिर स्टमक हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, फिर एनस। तो ये पूरा का पूरा जो फूड का जो प्रोसेस होता है किस तरीके से होता है वो हम देखेंगे। माउथ से हम स्टार्ट करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान से सुने इसका। The digestion of food starts in mouth. तो ऐसा नहीं है कि डाइजेशन स्टमक में जाके स्टार्ट होता है, माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। Where the food is broken down into smaller molecules. हम जब च्यू करते हैं तो वहीं पे डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए कहा जाता है चू अच्छे से करें, चबाएं अच्छे से। The saliva contains enzymes called salivary amylase. So यहाँ पर माउथ में आपका जो थूक होती है, सलाइवा जो होता है, उसके अंदर एक एंजाइम होता है जो ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है। That breaks down starch which is a complex molecule to give sugar. तो इसलिए माउथ में ही आपका च्यूइंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो चबाना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट आता है ईसोफेगस। ईसोफेगस ये एक तरीके से ये पाइप होती है, यहाँ पर भी एक रिदमिक मूवमेंट होती है। The food now moves along the food pipe by peristaltic movement. इस मूवमेंट को जो बोला गया है वो ये नाम है इसका, इसका मतलब है रिदमिक मूवमेंट। रिदमिक होती है जो लहर जैसे बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से, जैसे म्यूजिक होता है वो रिदमिक होता है, उसी तरीके से जो हमारी जो ईसोफेगस पाइप है वो बहुत ही रिदमिक वे में एक्सपैंड होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, मतलब बढ़ती है, खुली होती है और फिर बंद होती है, जिससे क्या होता है वहां पर भी एक तरीके से च्यूइंग हो रही होती है, मतलब फूड चर्न हो रहा होता है, टूट रहा होता है। नेक्स्ट आता है स्टमक। फूड एंटर करता है स्टमक में। It has muscular walls with the gastric gland present in them that release hydrochloric acid. ये आपको पता ही है हाइड्रोक्लोरिक एसिड स्टमक के अंदर पाया जाता है। वो कहाँ से आता है? गैस्ट्रिक ग्लैंड से आता है। A protein digesting enzymes called pepsin and mucus.
ये भी आपको स्टमक के अंदर मिलता है। The hydrochloric acid create an acidic medium which facilitate the action of enzyme pepsin to digest protein. तो पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को, जो फूड के अंदर जो प्रोटीन होते हैं उसको डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। और इसको कौन मदद करता है, एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो ये सब मिलके आपके फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। अब आप सोचते होंगे, आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए ये कि एसिड अपने आप में बहुत ही खतरनाक चीज होती है, आपके हाथ पे गिर जाए तो आपका हाथ जल सकता है, बट आपके पेट में कैसे वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड होता है हाइड्रोक्लोरिक, तो वो कैसे है? तो म्यूकस जो है वो एक तरीके से प्रोटेक्ट करता है हमारी स्टमक की लेयर को, इनर लाइनिंग को, जो एसिड के अटैक से बचाता है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन में उसके बाद फूड जब एंटर करता है, food reaches from stomach through a sphincter. ये एक वॉल्व हो गया, मतलब वो एक तरीके से दरवाजा है, where complete digestion of carbohydrate, protein and fat take place. तो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, पूरा डाइजेशन होता है किसका, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट का। The food comes from the stomach is acidic, क्योंकि उस पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड का अटैक हुआ था, जिस वजह से फूड की जो अभी कंडीशन है वो क्या है, एसिडिक है। And has to be made alkali. Alkali हमने पहले पढ़ रखा है, एक तरीके से बेस है जो वाटर के अंदर सॉल्युबल होता है, तो उसको एल्कलाई बनाना इंपॉर्टेंट हो जाता है, अदरवाइज बाकी इंटेस्टाइन को, स्मॉल एंड लार्ज इंटेस्टाइन को वो खराब कर देगा। For the pancreatic enzymes to act, bile juice from the liver does this. तो बाइल जूस क्या करता है, ये काम करता है in addition to acting for fat. So वो फैट को भी तोड़ता है और साथ में फूड को एसिड से एल्कलाई बनाता है। Fat are present in the intestine in the form of large globules which make it difficult for enzyme to act on them. Bile salt break them. तो फैट ऑब्वियसली आपको पता है फैट का मतलब क्या, मोटा सा हो गया, वो बहुत ही डिफिकल्ट होता है एंजाइम को उसको तोड़ना। तो बाइल जो है वो एक सॉल्ट की तरह होती है, उसको ब्रेक डाउन करती है स्मॉलर पीसेस में। And efficiency of enzyme action, तो एंजाइम्स को जो है वो मदद करता है कि उसको ब्रेक डाउन करने में फैट को। The pancreas secrete pancreatic juice, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। यहाँ पे अंडरलाइन इस वर्कशीट को आप चाहें तो आप फोटो कॉपी करके प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखी है। The pancreas secrete pancreatic juice which contain enzymes like trypsin for digesting protein and lipase for breaking down emulsified fat. So uh, जो बचा हुआ जो फैट होता है उसको ब्रेक डाउन करने के लिए ये दो एंजाइम्स काम करते हैं। The wall of the small intestine contain glands which secrete internal uh, intestinal juice. The enzymes present in it finally convert the protein into amino acid.
ये सारा कुछ कहाँ पे हो रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो ये वाला जो एंजाइम है उसको क्या करता है, एट द एंड किसमें कन्वर्ट कर देता है? प्रोटीन को एमिनो एसिड। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रोटीन कन्वर्ट होता है अमीनो एसिड में, complex carbohydrate into glucose. Carbohydrate देखो एक एनर्जी होती है तो वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है, and fat into fatty acid and glycerol. The digested food is taken up by the walls of intestine. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हमारी पूरी बॉडी में कैसे पहुंचता है? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एक फिंगर लाइक चीज होती है, जैसे आपकी उंगलियां होती है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन में वैसे छोटी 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 उंगलियां होती हैं, और उसे कहते हैं वेली। और वो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, वो क्या करता है, ये जो जूस बन चुका है एट the end, ये जो हमने अभी पढ़ लिया कि प्रोटीन बन गया एमिनो एसिड, कार्बोहाइड्रेट बन गया ग्लूकोज, फैट बन गया फैटी एसिड। अब ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बन चुकी हैं, अब इसको पूरी बॉडी में इस वैली से, मतलब इस वॉल के थ्रू वहां पे ले जाया जाता है, इस तरीके से ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, which increase the surface area of the absorption. अब उसको फिंगर लाइक स्ट्रक्चर इसलिए बनाया गया है, मैं बोलूंगा नेचुरली भगवान द्वारा, कि ताकि उसका सरफेस एरिया बढ़ जाए। सिर्फ वॉल होगी तो जो बीच में रह जाएगा वो छूट जाएगा, वो आगे निकल जाएगा, तो सारा का सारा सक कर लिया जाता है वहां से एक तरीके से, आप समझ लीजिए नलके जैसा पाइप जैसा होता है। Villi are rich richly supplied with blood vessels, blood vessels होते हैं उसके अंदर, which take the absorb food to each and every cell of the body. यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि जो वैली है, फिंगर लाइक जो स्ट्रक्चर है, प्रोजेक्शंस है, वो क्या करते हैं, उसके अंदर ब्लड सेल, ब्लड वेसल्स होते हैं, वो सीधा उस इम्पोर्टेंट मटेरियल को फूड में से कहाँ पे ले जाता है, पूरे ब्लड वेसल्स में ले जाता है, ताकि वो सेल तक पहुंच सके। तो ये तो हो गया पूरी बात हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन की। आगे चलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन पे। द अनएब्जॉर्ब्ड फूड, अब जो बच गया, अब जो बच गया तो वो सारा वेस्ट मटेरियल है, अनएब्जॉर्ब्ड फूड कहते हैं इसको, is sent into large intestine where more villi absorb water. अब जो है वहां से पानी निकाल लिया जाता है from this material. The rest of the material is remove from the body via anus. अब वो बाकी जो बच गया वो हमारा एक्सक्रीशन हो जाता है, बाकी सारा कुछ निकल जाता है। The exit of this waste material is regulated by the anal sphincter. तो वो बेसिकली एक तरीके से ओपनिंग है जहां से वो आगे पास ऑन हो जाता है, आप एग्जिट करवा देते हैं। आइए चलते हैं इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, वो देख लेते हैं। Name an enzyme, one enzyme which is present in our small intestine and write its function. तो बहुत सारे यहाँ पे एंजाइम दे रखे थे। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये एक ट्रिप्सिन जो है वो एक एंजाइम है जो क्या करता है, डाइजेशन ऑफ प्रोटीन करता है। तो यहाँ पर एक एग्जांपल बोला था, आप इसमें से पढ़ के दो तीन एग्जांपल भी दे सकते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं question number two, What is meant by peristaltic movement? तो हमने पढ़ा था यहाँ पे ऊपर, ये एक रिदमिक मूवमेंट है, rhythmic movement of contraction of muscles. तो यहाँ से आप लिख लेंगे। आंसर नंबर थ्री पे चलते हैं। What is the role of acid in our stomach? So acid in our stomach, the hydrochloric acid जो है create an acidic medium which facilitate the action of the enzymes pepsin to digest protein. तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा ये answer number three. Answer number four देख लेते हैं। How is small intestine designed to observe digested food? किस तरीके से वो ऑब्जर्व करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं basically. The digested food is taken up by the walls of intestine से लेके पूरा एंड तक आपका आ जाएगा। यहाँ पर हमने समझ लिया था पहले कि किस तरीके से वो एब्जॉर्ब करते हैं food. Draw a well labelled diagram of human digestive system. तो ये पूरा का पूरा जो डायग्राम है ये आपको बनाना है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो, अभी Science की वर्कशीट में इतना ही, आगे चलते हैं अपनी Maths की वर्कशीट की तरफ। सो, Maths की वर्कशीट नंबर 23 में हम पाइथागोरस थ्योरम को देखने वाले हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम का जो प्रूफ है वो मैं आपको अलग से एक वीडियो में बना के दूंगा। अभी हम चलते हैं इसका जो अंडरस्टैंडिंग है, जो कॉन्सेप्ट है उसको समझ लेते हैं और उसके बेसिस पे जो नीचे चार क्वेश्चन दे रखे हैं इनको देखेंगे और इनको हम देखेंगे बोर्ड पे। आइए चलते हैं बोर्ड बोर्ड की तरफ, उसके बाद चलेंगे हम अपनी हिंदी की वर्कशीट की तरफ।
आइए देखते हैं, पहले पाइथागोरस थ्योरम का मतलब समझ लेते हैं, प्रूफ किसी और वीडियो में देखेंगे। अभी पहले पाइथागोरस थ्योरम का मतलब समझ लेते हैं। सो, एक अगर राइट एंगल ट्रायंगल दिया जाए, देखो राइट एंगल ट्रायंगल हम हमेशा ऐसा बनाते हैं, और भी तरीके हो सकते हैं राइट एंगल ट्रायंगल को देखने के। ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है। सो, सब में एक कंडीशन है कि एक 90 डिग्री होना ही चाहिए, ठीक है। तो इसके अंदर ख़ास बात क्या है कि जो इसके सामने वाली जो साइड है उसे हम हाइपोटेनियस कहते हैं और साथ वाले को हम बेस कह देते हैं और इसको हम परपेंडिकुलर कह सकते हैं। उसी तरीके से इसके सामने वाली साइड क्या होगी, हाइपोटेनियस, ठीक है, और साथ वाले में हो गया बेस और ये हो गया परपेंडिकुलर। अब आप मुझे ए बी सी में आप मुझे बता सकते हैं, देखो परपेंडिकुलर और बेस कोई भी हो सकता है, ख़ास बात है हाइपोटेनियस। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं इस फिगर में हाइपोटेनियस कौन सा है, और दोनों आपको पता होना चाहिए परपेंडिकुलर बेस कौन सा है। तो ये तो आपका बेसिक हो गया पाइथागोरस थ्योरम का के अंदर राइट एंगल ट्रायंगल। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है? पाइथागोरस थ्योरम होती है कि हाइपोटेनियस का अगर हम स्क्वायर करें और बाकी दो साइड का अगर हम स्क्वायर करें, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो यहाँ का जो वैल्यू आएगी और यहाँ की जो वैल्यू आएगी वो सेम आनी चाहिए। दोनों साइड दोनों साइड वैल्यू आंसर सेम आना चाहिए। अगर ये आ जाता है तो ये पाइथागोरस थ्योरम से राइट एंगल ट्रायंगल प्रूव हो जाता है। तो इसके अंदर, इन दो क्वेश्चंस के अंदर जो पहला क्वेश्चन है उसके अंदर यही पूछा गया है कि क्या ये तीन जो साइड्स दे रखी हैं क्या वो राइट एंगल ट्रायंगल का है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आ, इन वैल्यूज़ को यहाँ पर हम लिख देंगे। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो हाइपोटेनस होती है वो सबसे लॉन्गेस्ट होती है, लॉन्गेस्ट। उससे पहले हम देख लेते हैं इसका पहला वाला क्वेश्चन ए पार्ट का मैं सॉल्यूशन दे रहा हूँ। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाएं जिसमें एक 90 डिग्री ले लें, इसमें से सबसे लंबी है ये 10, ठीक है। अब ये बाकी दो को कहीं पे भी लिख दें, 8 और 6। अब मुझे पता है कि हाइपोटेनस का square is equals to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर होता है। तो मैं पहले इसके एल एच एस में डाल देता हूँ, लिख देता हूँ solving L H S. L H S क्या है, हाइपोटेनस का स्क्वायर। हाइपोटेनस क्या है, ये रही दस, दस का स्क्वायर आ गया सौ। अब मैं इसके आर एच एस में डाल देता हूँ, सॉल्विंग आर एच एस क्या है, B square plus perpendicular square. Base क्या है, बेस क्या है आठ, आठ स्क्वायर, ये क्या है छः square, sixty four plus thirty six ये आ गया सौ। As L H S equals to R H S, therefore this is a right angle triangle. Six eight ten centimetre forms a right angled triangle. तो ये हो गया आपका पहले पार्ट का आंसर। बिल्कुल ही सेम तरीके से हम क्या कर सकते हैं, बी पार्ट का आंसर भी हम यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा बहुत पार्ट यहाँ पे मिटा रहा हूँ और ये ओके। इसमें से सबसे लंबी साइड क्या है, तेरह, ठीक है, तेरह यहाँ पे डालना इंपॉर्टेंट है, बाकी आप कहीं पे भी डाल दें, बारह आठ। तो यहाँ पर एल एच एस सॉल्व कर देते हैं, तो तेरह स्क्वायर हो गया, तो इसका मतलब हो गया one sixty nine. R H S solve कर देते हैं, बारह स्क्वायर प्लस आठ स्क्वायर, तो one forty four plus sixty four, तो कितना आया आठ ज़ीरो और ये दो सौ आठ। तो क्या ये इक्वल है, as L H S is not equals to R H S, therefore eight thirteen twelve centimetre do not form a right angled triangle. ठीक है, तो ये आपका बेसिक, बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन हो गया पाइथागोरस थ्योरम का। ये छठी सातवीं क्लास में भी आपने पढ़ा ही होगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। बहुत ही अच्छी फिगर दे रखी है यहाँ पर, उसको देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में दे जहाँ तक दे रखा है फिगर में, एक सीढ़ी है जो कितनी लंबी है, दस मीटर लंबी है, और बेस से मतलब दीवार से, खिड़की से, ये जो खिड़की हो गई है उससे कितनी दूर है, पाँच मीटर। तो ये जो फॉर्म कर रहा है ये क्या फॉर्म कर रहा है, एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म कर रहा है। तब भी राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म कर दे तो ये नाइन्टी डिग्री हो गया। ये मैंने रेड से ए बी और ये खिड़की पे पॉइंट हो गया सी। हमें ये जानना है कि खिड़की कितनी ऊंची है, ये गैप कितना है, हाइट फाइंड करनी है। ठीक है, हाइट फाइंड करनी है बेसिकली कितनी ऊंची है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे, अब मैं इसको अगर मैं फिगर में बनाता हूँ इस तरीके से, तो ये ए बी और सी, तो ये कितना दस, ये कितना पाँच, और इसको एच मान लिया। ठीक है, तो पाइथागोरस राइट एंगल ट्रायंगल है तो हम यहाँ पे लिख देंगे using Pythagoras theorem. Using Pythagoras theorem क्या होती है, hypotenuse square equals to base square plus perpendicular square. Hypotenuse कितना दस, बेस कितना पाँच, और ये आया परपेंडिकुलर स्क्वायर। तो सौ माइनस पच्चीस इक्वल्स टू पी स्क्वायर। सौ माइनस पच्चीस कितना है, सेवेंटी फाइव, और पी का स्क्वायर उधर जाके हो जाएगा रूट। ठीक है, इसका कर देंगे प्राइम फैक्टराइजेशन, तो सेवेंटी फाइव देख लेते हैं, पाँच एक, यहाँ पर आया दो, तो आया पच्चीस, तो फिर आया पाँच, या आया तीन, तीन एक। तो यहाँ पे देखें स्क्वायर रूट है तो तीन पाँच बाहर चला जाएगा, तो आंसर आ जाएगा five root three. So five root three इसकी हाइट हो गई। तो देयरफॉर हमारी जो हाइट है फाइव रूट थ्री सेंटीमीटर, नहीं आंसर किसमें है, मीटर में, तो आंसर आ जाएगा मीटर। हमारा जो अगला क्वेश्चन है वहाँ पे एक दे रखा है, ये लाइट हाउस है और लाइट हाउस की कुछ डिटेल दे रखी है। उसका जो टॉप है वो 25 मीटर ऊंचा है, तो यहाँ पर हमारा जो हाइट है वो 25 मीटर यहाँ पे दे दी। अब वो लाइट हाउस की जो दूरी है वो शिप से, बोट से कितनी है, 180 मीटर दूर है। अब हमें जानना है कि वो लाइट हाउस के टॉप से कितना दूर है, ये हमारा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थ्री। वर्कशीट में आप एक बार रीड भी कर लीजिएगा, वो आपको हेल्प करेगा। तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, इसको थोड़ा सिम्बॉलिकली देख लेते हैं। तो ये हो गया पच्चीस, ये हो गया एक सौ अस्सी, और ये हमें फाइंड करना है। तो हाइपोटे ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, तो हम लिख देंगे यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम।
तो hypotenuse square equals to base square plus perpendicular square लिखने की आदत डाल लें। हाइपोटेनस क्या है, हमें फाइंड करना है, ठीक है। बेस कितना है 180, प्लस परपेंडिकुलर कितना हो गया 25। आगे हम वैल्यू सॉल्व कर देते हैं। H square three twenty four double zero plus six twenty five, square आप करके देख लेना, मल्टीप्लाई कर लेना, अठारह इंटू अठारह, एक ज़ीरो डबल ज़ीरो आ जाएगा। So hypotenuse square equals to यहाँ पे कितना हो गया पाँच दो ज़ीरो तीन तीन, ठीक है। अब हाइपोटेनस हम इसकी निकाल देते हैं, root three three zero two five. अब इसको हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ज़ीरो टू फाइव, पाँच से करेंगे, पाँच है आखिर में, तो फाइव सिक्स थर्टी, फाइव सिक्स थर्टी, ज़ीरो पाँच, पाँच से करेंगे फिर दोबारा एक आया, एक यहाँ पे तीन पंद्रह, एक यहाँ पर आया दो और एक। अब three one three two one आप खुद करके देखना, मुझे पता है कि ये एक प्राइम नंबर है तो ये तो नहीं होगा। अब इसको आप चेक भी कर सकते हैं, दो से तीन से आप चेक करके देखें, ये एक प्राइम नंबर है तो ये किसी से नहीं जाएगा। तो इसका जो आंसर आ गया हाइपोटेनस का आ गया, ये पाँच बाहर आ गया, five root one three two one. तो इसकी जो दूरी हो गई five root one three two one metre हो गई, यही आपका आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, मैं आपको क्वेश्चन रीड करके सुना रहा हूँ और साथ में उसका फिगर मैंने पहले ही यहाँ पर बना दिया है, बट आप क्वेश्चन आप वर्कशीट से देख लें। A balloon thread is thirteen metre long. अब थ्रेड है, थ्रेड ये रही, ये वाली जो लाइन है ना थ्रेड, जैसे हम पतंग उड़ाते हैं ना वैसे वो वाली thread is thirteen metre long and reaches a window twelve metre above the ground. तो एक विंडो के सामने आ रहा है वो, और विंडो कितना ऊंचा है बारह मीटर। तो बारह मीटर अगर विंडो की ऊंचाई हो गई तो बैलून की भी जो ऊंचाई हो गई वो बारह मीटर ही हो गई। Find the distance of the nail to which balloon is tied from the base of the wall. तो यहाँ पर एक कील से उसको रोका गया है और ये रहा उसका कील। अब उसकी दूरी इस दीवार से कितनी है वो हमें जाननी है। तो बेसिकली यहाँ पर एक ये राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है। जैसे ही राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो जाए, दिमाग में आपकी घंटियाँ बजनी चाहिए किस चीज़ की, पाइथागोरस थ्योरम की। ये हमें निकालना है और ये बारह। तो मैं पाइथागोरस थ्योरम अब यहाँ पे बहुत ही आसानी तरीके से हम लगा देंगे। तो using Pythagoras theorem, hypotenuse square कितना, मैं एक स्टेप छोड़ रहा हूँ, आप खुद लिख लीजिएगा। और ये कितना हो गया बारह स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पे हमें क्या है, ये बेस है ना, तो बेस को बी लिख देते हैं, बी स्क्वायर, ठीक है। तो तेरह हो गया वन सिक्सटी नाइन, बारह हो गया वन फोर्टी फोर, माइनस हो गया इधर बी स्क्वायर, इसको माइनस करोगे पाँच आया या आया दो, बी स्क्वायर और स्क्वायर इधर आके आ गया रूट, तो पाँच हो गया बीस। तो देयरफॉर जो इसका जो बेस हो गया वो पाँच मीटर का हो गया। तो उम्मीद करते हैं आपको ये जो सॉल्यूशन है वो समझ में आए होंगे। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, और अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे वीडियो को फॉरवर्ड करें। बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है हमें उससे। और कोई सजेशन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अभी चलते हैं हम नेक्स्ट वर्कशीट की तरफ।
हेलो स्टूडेंट्स, जल्दी से अब आपकी हिंदी की वर्कशीट देख लेते हैं। ये है वर्कशीट नंबर तेईस, ट्वेंटी थ्री। इस, आ, ये 26 August की वर्कशीट है और ये जो वर्कशीट है ये आपकी वही राम लक्ष्मण परशुराम संवाद जो आप कर रहे हैं, कई वर्कशीट्स में आप ऑलरेडी कर चुके हैं, उसी की कंटिन्यूएशन में है ये वर्कशीट। तो जल्दी से यहाँ पर मैं पढ़ देती हूँ ये संवाद और उसके बाद हम इसका शब्दार्थ भी कर लेंगे। तो कौशिक सुनहु मंद येहु बालकु, कुटिलु कालबस निज कुल घालकु, भानु बंस राकेश कलंकु, निपट निरंकसु अबुदु असंकु। काल कवलु होई छन माही, कहो पुकारी खोरी मोहि नाही, तुम्ह हट कहु जो चहु उबारा, कही प्रतापु बलु रोषु हमारा। लखन कहेउ मुनि सुजूसु तुम्हारा, तुम ही अछत को बरेने पारा, अपने मुँह तुम्ह आपनी करनी, बार अनेक भांति बहु बरनी। नहीं संतोषु त पुनि कछु कहु, जनि रिस रोकी दुसहु दुख सहु। वीर व्रती तुम धीर अछोबा, गारी देत न पावहु शोभा। सूर समर करनी करही कही, न जानवाही आपू, विद्यवान रन पाई रिपु, कायर कथही प्रतापू। पिछली वर्कशीट में आपको याद होगा कि विश्वामित्र जी ने परशुराम जी से ये रिक्वेस्ट की थी, ये आग्रह किया था कि वो उन्हें लक्ष्मण जी को भोला बालक मानकर माफ कर दे। तो उसी का रिप्लाई करते हुए, उसी का आंसर उत्तर देते हुए यहाँ पर परशुराम जी क्या कह रहे हैं, तो विश्वामित्र की बात सुनकर परशुराम जी कहते हैं कि हे विश्वामित्र, ये बालक, ये बालक यहाँ पर लक्ष्मण की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये बहुत ही मंद बुद्धि वाला है और मूर्ख और उद्दंड है, मतलब ये लक्ष्मण जो है बहुत ही बड़ा बेवकूफ है, क्यों? जिसकी वजह से ये अपने कुल का नाश कर बैठेगा। तो इसी बेवकूफी की वजह से, इसी मूर्खता की वजह से ये अपने पूरे कुल का नाश कर बैठेगा, पूरा कुल इसका परिवार इसका खत्म हो जाएगा। इसे सत्य का ज्ञान नहीं है, इसे सच तो पता ही नहीं है। यह चंद्रमा में लगे दाग की तरह अपने कुल के लिए कलंक है। तो जिस तरह से चांद में दाग लगा होता है वैसे ही ये अपने परिवार पे भी एक तरह से दाग है। इसको काल ने घेर रखा है, तो इसका बुरा समय आया हुआ है। अभी मैं चाहूं तो क्षण भर में इसका अंत कर सकता हूँ, मैं चाहूं तो एक पल में ही इसको खत्म कर सकता हूँ, इसको मार सकता हूँ।
फिर मुझे तुम दोष मत देना, और अगर ऐसा हो गया तो तुम फिर मुझे दोष मत देना। तो यहाँ पर परशुराम जी विश्वामित्र को आगाह कर रहे हैं, अगर तुम इस बालक की सलामती चाहते हो तो मेरे प्रताप, बल और क्रोध के बारे में बताकर इसे समझाओ और शांत करो। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि देखो, अगर चाहते हो कि ये मैं इस बालक को कुछ ना कहूँ, मैं लक्ष्मण को कुछ ना कहूँ, तो इसको जल्दी से जल्दी समझा दो कि मैं कित-, मेरा प्रताप कितना बड़ा है, मेरे, मेरी स्ट्रेंथ कितनी है, मेरा बल कितना है, मेरा गुस्सा कितना है, इसे जल्दी से समझाओ और शांत करो। तो इससे पहले कि विश्वामित्र जी कुछ कह पाते, ये बात सुनकर लक्ष्मण जी कहते हैं, हे मुनिवर, आप अपनी वीरता का बखान करते हुए थक नहीं रहे हैं। आपने कई प्रकार से अपनी वीरता के बारे में बतलाया है। आपके बल और साहस के बारे में आपसे अच्छा भला कौन बता सकता है। तो लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि क्यों आप उनको कह रहे हैं, क्यों आप, अ, विश्वामित्र जी को कह रहे हैं कि मैं अपने बारे में बताओ और म-, म-, परशुराम जी के बारे में बताओ, ताकि कि, अ, लक्ष्मण जी जो है चुप हो जाएं। तो वो कह रहे हैं कि आप उन्हें क्यों कह रहे हैं, आप खुद ही बता दीजिए, आपसे अच्छा तो कौन ही जानता होगा। वैसे भी आप थके तो हैं नहीं अपने बारे में, अपनी वीरता के बारे में बता बता कर, तो अब जब थके नहीं हैं तो अब और बता दीजिए। अगर इतने से भी आपका मन ना भरा हो तो अपना क्रोध सहन कर खुद को पीड़ा ना दें, अपितु फिर से अपनी वीरता का बखान कर ले। तो फिर से यहाँ लक्ष्मण जी जो हैं परशुराम जी का व्यंग कर रहे हैं, उनका मजाक उड़ा रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि अभी भी अगर आपका मन ना भरा हो अपनी वीरता का बखान करते हुए, अपनी, अ, बल और अपनी वीरता के बारे में बताते हुए, तो चिंता मत करिए, आपको कोई जरूरत नहीं है अपना गुस्सा जो है सहन करने की, गुस्सा पीकर अप-, खुद को तकलीफ देने की कोई आपको जरूरत नहीं है। आप चाहें तो बिल्कुल अपनी वीरता का बखान करिए। आप एक वीर पुरुष हैं जिनमें धैर्य और क्षमा व्याप्त है। आप एक वीर पुरुष तो हैं, लेकिन उनमें आप में संतोष नहीं है, आप में पेशेंस नहीं है, धैर्य नहीं है, और ना ही आप में क्षमा, ना ही आप में फॉरगिवनेस, किसी को माफ करने की, अ, क्षमता है। आपके मुंह से अप-, अपशब्द शोभा नहीं देते। तो ये जो आप जो ये अपशब्द बोल रहे हैं, बुरी बुरी बातें बोल रहे हैं, अगर आप वीर हैं तो ये आप पर शोभा नहीं देते। शूरवीर युद्ध में अपनी शूरवीरता का प्रदर्शन करते हैं। तो आपको यहाँ बोलने की जरूरत नहीं है, जो असल में शूरवीर होता है, जो असल में वीर होता है, वो अपनी शूरवीरता का प्रदर्शन करता है, वो दिखाता है, वो ऐसे काम करता है कि ऑटोमेटिकली सबको पता चल जाए कि हाँ वो शूरवीर है, वो बहुत ही बलशाली है। वे स्वयं के मुख से स्वयं की प्रशंसा नहीं करते और रणभूमि में अपने शत्रु को सामने पाकर कायरों की तरह बातों में व्यर्थ समय नहीं बिताते, अपितु युद्ध करके अपनी वीरता का परिचय देते हैं। तो फिर से यहाँ पर लक्ष्मण जी जो हैं वो परशुराम जी का व्यंग करते हुए, मजाक करते हुए कहते हैं कि अगर आप इतने ही बड़े वीर होते तो ये बातों में आप टाइम वेस्ट नहीं करते, आप फालतू समय जो है ये बातों में नहीं बिताते।
बल्कि आप जिस तरह से एक पक्का शूरवीर जो है, पक्का वीर जो है, वो युद्ध करके अपनी वीरता का परिचय देता है, आप भी इसी तरह से अपने मुंह से अपनी बड़ाइयां नहीं करते, बल्कि ऐसे काम करते कि पता चले कि हाँ आप वीर हैं। तो जिस तरह से रणभूमि में शत्रु के सामने पाकर कायरों की तरह फालतू में बातों में टाइम वेस्ट नहीं करते वीर जो होते हैं, उसी तरह आप भी ये टाइम वेस्ट मत कीजिए और सच में दिखाइए कि आप वीर हैं। तो यही जो संवाद है इसी पर बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन हम जल्दी से देख लेते हैं, इसके आंसर्स जो है थोड़े से बड़े आपको लग सकते हैं क्योंकि ऑलमोस्ट सारे ही संवाद में से इसके आंसर्स हैं, तो मैं जल्दी से इसको देख लेती हूँ। तो पहला क्वेश्चन है, परशुराम विश्वामित्र से लक्ष्मण की शिकायत किस तरह से करते हैं? तो जैसे मैंने आपको समझाया है यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में, वहीं से ही आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि वो कैसे उनकी शिकायत करते हैं। तो ये वाला जो सारा ये जो चार लाइनें हैं यहाँ पर, आप ये सभी लाइनें यहाँ पर लिखेंगे आंसर वन में, क्योंकि इस, इन सभी लाइनों में विश्वामित्र जी से परशुराम जी जो हैं वो शिकायत कर रहे हैं लक्ष्मण की। डिस्क्रिप्शन में मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ इसको, तो इसलिए मैं इसकी डिटेल में अभी नहीं जा रही हूँ। चलते हैं अब आपके प्रश्न दो पर। तो प्रश्न दो आपका कहता है, लक्ष्मण ने परशुराम और उनके सुयश पर किस प्रकार व्यंग किया? पद को पढ़कर लिखें। तो लक्ष्मण जी ने कैसे परशुराम का और उनकी वीरता पर व्यंग किया? अभी अभी मैंने आपको समझाया कि कैसे उनका व्यंग किया। तो अगर आप यहाँ पर आंसर देखें तो यहाँ से आप ये आंसर लिख सकते हैं। तो परशुराम की बात सुनकर कह, लक्ष्मण जी कहते हैं, ये पूरा जो पोर्शन है जो, तो ये सभी लाइनें आप यहाँ लिखेंगे। थोड़ा लंबा आंसर है, लेकिन क्योंकि ये संवाद ही पूरा व्यंग है तो ये पूरा ही आपको यहाँ पर लिखना होगा। अब चलते हैं आपकी तीसरे क्वेश्चन पर। तीसरा प्रश्न आपका कहता है, नहीं संतोषु तब पुनि कछु कहू, जनी रिस रोकी दुसहु दुख सहु। इस पंक्ति का आपको जो है भाव एक्सप्लेन करना है, इस पंक्ति का आपको व्याख्या देनी है। तो जैसा कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में बताया, इस पंक्ति का भाव यही है कि अगर इतने से भी आपका मन ना भरा हो तो अपना क्रोध सहन कर खुद को पीड़ा ना दे, अपितु फिर से फिर से अपनी वीरता का बखान कर ले। तो यही आप उत्तर तीन आप यहाँ पर लिखेंगे। अब जल्दी से चलते हैं आपके प्रश्न चार पर। प्रश्न चार आपका कहता है कि निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। तो यहाँ पर आपको चार शब्द दिए हुए हैं, उनके आपको दो दो पर्यायवाची लिखने हैं। तो मैं जल्दी से पढ़ देती हूँ। भानु का मतलब होता है सूर्य, सूरज। राकेश का मतलब होता है चांद या चंद्रमा। समर का मतलब होता है संग्राम या लड़ाई, और रिपु का मतलब होता है दुश्मन। तो यहाँ पर मैं आपके लिए सभी के लिख देती हूँ पर्यायवाची अलग-अलग, उनमें से कोई भी दो दो छांट कर आप पर्यायवाची लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो पहले के ये इतने सारे पर्यायवाची हैं, दूसरे के इतने हैं, तीसरे के और चौथे के भी। आप इनमें से कोई भी दो दो छांट कर आप यहाँ लिख सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वर्कशीट आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे जरूर पूछ सकते हैं। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे से वीडियो देखिए ताकि आपको सभी कॉन्सेप्ट्स अच्छे से समझ आ जाएं। आज के लिए इतना ही है। Thank you.